देखिए, सबसे पहले हम क्लियर कर लेते हैं कि परियोजना किसे कहा जाता है, परियोजना क्या होती है। तो देखिए, नदियों की घाटियों पर जब बड़े-बड़े बांध बनाकर सिंचाई, ऊर्जा जैसी सुविधाएं प्राप्त की जाती हैं, उसे ही हम क्या बोलते हैं, परियोजना कहते हैं। क्लियर? तो परियोजनाओं के अंतर्गत जो बांध बनाए जाते हैं उन्हीं को हम इस वीडियो में अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। तो बांध के फॉर्म में क्वेश्चन पूछे चाहे परियोजना के फॉर्म में पूछे, आप कंफ्यूज मत होइएगा। क्लियर? देखिए फ्रेंड्स, हम एक एक राज्य को अच्छे से डिस्कस करेंगे कि किस राज्य में कौन सा डैम स्थित है। पूरा लेक्चर आप ध्यान से देखते हैं और क्वेश्चन आंसर टेस्ट लगाते हैं तो इस टॉपिक से एग्जाम में क्वेश्चन कभी गलत होगा ही नहीं आपका। तो सबसे पहले हम बात करते हैं देखिए जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश की। तो यहाँ पर देखिए तीन मुख्य बांध हैं, कौन कौन से? दुलस्ती बांध, बगलिहार बांध और सलाल बांध। ये तीनों बांध जो है बहुत ही सिंपल है, चेनाब नदी पर स्थित है। किस नदी पर स्थित है? चेनाब नदी पर स्थित है। मतलब चेनाब नदी पर ही ये तीन परियोजनाएं चल रही हैं, दुलस्ती परियोजना, बगलिहार परियोजना और सलाल परियोजना। समझ में आया आपको? तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे कि सलाल बांध जो है वो किस नदी पर स्थित है, ध्यान रखिएगा चेनाब नदी पर स्थित है। इसके बाद देखिए हम बात करते हैं पंजाब राज्य की। तो यहाँ पर देखिए थीन बांध स्थित है जो कि किस नदी पर बनाया गया है? रावी नदी पर बनाया गया है। इसे ही देखिए फ्रेंड्स रंजीत सागर बांध के नाम से जाना जाता है। थीन बांध को ही रंजीत सागर बांध के नाम से जाना जाता है। ये बांध जो है पंजाब और जम्मू कश्मीर की बॉर्डर पर स्थित है। क्लियर? देखिए फ्रेंड, इससे पहले भी मैं बांध के ऊपर एक वीडियो बना चुका हूं जिसमें मैंने आपको ट्रिक के माध्यम से याद कराया था, ठीक है। उसमें सिलेक्टेड क्वेश्चंस हमने करे थे इंपॉर्टेंट। और इस वीडियो में देखिए हम पूरा डेप्थ में अच्छे से स्टडी करते हुए चल रहे हैं कि कोई भी क्वेश्चन हमारा एग्जाम में छूटना नहीं चाहिए। तो ट्रिक वाला वीडियो अगर देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है, आप वहां से वो वीडियो देख सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स हम बात करते हैं देखिए हिमाचल प्रदेश की। हिमाचल प्रदेश में देखिए पहला इंपॉर्टेंट बांध कौन सा है? पोंग बांध, जो कि व्यास नदी पर बनाया गया है। इसके बाद देखिए सेकंड आता है नाथपा झाकरी बांध, जो कि सतलुज नदी पर बनाया गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा, भाखड़ा नांगल बांध जो है ये बांध भी सतलज नदी पर स्थित है, जो कि हिमाचल प्रदेश और पंजाब बॉर्डर पर स्थित है, ठीक है। भाखड़ा नांगल जो है ये भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में कि भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना कौन सी है, तो भाखड़ा नांगल परियोजना। भाखड़ा नांगल बांध का जहां पर जल संग्रह किया जाता है उसे किस नाम से जाना जाता है? गोविंद सागर झील के नाम से जाना जाता है। क्लियर फ्रेंड्स? आगे देखिए फ्रेंड्स हम बात करते हैं उत्तराखंड राज्य की। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट आता है देखिए टिहरी बांध। टिहरी बांध जो है ये भागीरथी नदी और भिलांगना नदी के संगम पर स्थित है। ये बांध भारत का सबसे ऊंचा बांध है। इसकी ऊंचाई कितनी है? 260.5 मीटर। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? टिहरी बांध है, जो कि उत्तराखंड में स्थित है। भागीरथी नदी और भिलांगना नदी के संगम पर स्थित है ये टिहरी बांध। इसके बाद देखिए उत्तराखंड में ध्यान रखिएगा किशाऊ बांध। ये बांध यमुना की सहायक नदी टोंस जो है उस पर बनाया गया है, किशाऊ बांध। ये बांध हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड की बॉर्डर पर स्थित है।
आगे देखिए एक इंपॉर्टेंट चीज हम डिस्कस करते हैं, दो बांध जो कि उत्तराखंड में अभी अंडर कंस्ट्रक्शन चल रहे हैं, तो उनको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला आता है रेणुकाजी बांध। ये बांध गिरी नदी पर बनाया जा रहा है जो कि यमुना की सहायक नदी है। 2019 में इस बांध का काम शुरू हुआ था और इस बांध से छह राज्यों को फायदा होगा, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और पंजाब। ये बांध जो है उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश की बॉर्डर पर स्थित है, रेणुकाजी बांध। 2019 में इसका काम स्टार्ट हुआ है। इसके बाद देखिए सेकंड बांध लखवर बांध, जो कि अभी अंडर कंस्ट्रक्शन चल रहा है। कहां पर स्थित है? उत्तराखंड के देहरादून में बनाया जा रहा है। यमुना नदी पर यह बांध जो है वो बनाया जा रहा है। 1987 में इसका काम स्टार्ट हुआ था। तो ये देखिए फ्रेंड्स, उत्तराखंड में जो अंडर कंस्ट्रक्शन बांध चल रहे हैं उनको हमने डिस्कस करा। आगे बात करते हैं अब राजस्थान राज्य की। इसमें चार इंपॉर्टेंट बांधों को हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहला आता है जवाई बांध। ये लूनी नदी की सहायक नदी जवाई नदी पर स्थित है। तो किसी से भी देखिए क्वेश्चन पूछे, ध्यान रखिएगा, लूनी नदी की सहायक नदी जवाई नदी पर स्थित है, जवाई बांध राजस्थान में स्थित है। आगे देखिए राणा प्रताप सागर बांध और जवाहर सागर बांध जो है ये दोनों बांध राजस्थान में स्थित हैं और चंबल नदी पर स्थित हैं। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत बार यहाँ से क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछा जाता है। राणा प्रताप सागर बांध और जवाहर सागर बांध जो है ये दोनों राजस्थान में स्थित हैं और चंबल नदी पर बने हुए हैं। इसके बाद देखिए चौथा बांध ध्यान रखिएगा, मेजा बांध, जो कि कोठारी नदी पर बना हुआ है, राजस्थान के भीलवाड़ा में स्थित है। ठीक है, तो ये चार हमने देखिए राजस्थान के इंपॉर्टेंट बांधों को अच्छे से डिस्कस करा। आगे बात करते हैं फ्रेंड्स हम मध्य प्रदेश के इंपॉर्टेंट बांधों की। तो देखिए सबसे नंबर वन आता है गांधी सागर बांध, जो कि चंबल नदी पर बना हुआ है। चंबल नदी जो है ये यमुना की सहायक नदी है। सेकंड नंबर पर आता है देखिए बरगी बांध और तीसरे नंबर पर आता है इंदिरा सागर बांध। बरगी बांध और इंदिरा सागर बांध जो है ये नर्मदा नदी पर बने हुए हैं। क्लियर? तो ये मध्य प्रदेश के देखिए तीन इंपॉर्टेंट बांध को हमने डिस्कस करा। तो इसके बाद देखिए अब बात करते हैं हम उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश में देखिए फ्रेंड्स हमारा आता है माता टीला बांध। माता टीला बांध मतलब माता टीला परियोजना जो है वो किस नदी पर चल रही है? बेतवा नदी पर चल रही है। सेकंड आता है फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रानी लक्ष्मीबाई बांध, मतलब रानी लक्ष्मीबाई परियोजना जो है वो किस नदी पर चल रही है? बेतवा नदी पर चल रही है। इसमें देखिए रानी लक्ष्मीबाई बांध जो है इसे ही राजघाट बांध के नाम से जाना जाता है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, रानी लक्ष्मीबाई बांध को ही राजघाट बांध के नाम से जाना जाता है। माता टीला बांध और रानी लक्ष्मीबाई बांध जो है दोनों बेतवा नदी पर स्थित हैं। इसके बाद देखिए तीसरा इंपॉर्टेंट रिहंद बांध, जो कि रिहंद नदी पर ही बना हुआ है, जो कि सोन की सहायक नदी है। रिहंद नदी जो है ये सोन नदी की सहायक नदी है।
रिहंद बांध को ही गोविंद वल्लभ पंत सागर के नाम से जाना जाता है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था ये कि गोविंद वल्लभ पंत सागर कहाँ पर स्थित है, तो कहाँ पर स्थित है ये फ्रेंड्स? उत्तर प्रदेश में स्थित है। उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ बॉर्डर पर ये स्थित है रिहंद बांध। क्लियर। गोविंद वल्लभ पंत जो थे ये उत्तर प्रदेश के पहले सीएम थे, उन्हीं के नाम पर इस बांध का नाम रखा गया है। रिहंद बांध को ही गोविंद वल्लभ पंत सागर के नाम से जाना जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये उत्तर प्रदेश के देखिए हमने तीन इंपॉर्टेंट बांध को अच्छे से डिस्कस कराए, माता टीला बांध और रानी लक्ष्मीबाई बांध, दोनों बेतवा नदी पर। तीसरा हमने डिस्कस करा रिहंद बांध जो कि रिहंद नदी पर स्थित है और सोन नदी की सहायक नदी है रिहंद नदी। क्लियर। आगे बात करते हैं फ्रेंड्स झारखंड राज्य की। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। झारखंड में देखिए फ्रेंड्स दामोदर नदी बहती है, तो दामोदर नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत यहाँ पर तीन प्रमुख बांधों का निर्माण किया गया। कौन कौन से? देखिए तिलैया बांध जो कि बराकर नदी पर बनाया गया, दामोदर नदी की सहायक नदी है बराकर नदी, उस पर कौन सा बांध बनाया गया? तिलैया बांध। सेकंड देखिए मैथान बांध, इसे भी देखिए बराकर नदी पर बनाया गया। तीसरा आता है देखिए फ्रेंड्स पंचेत बांध, इसे दामोदर नदी पर बनाया गया। तो तिलैया बांध, मैथान बांध और पंचेत बांध जो है वो दामोदर नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत बनाए गए। किस किस नदी पर बनाए गए ये ध्यान रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जिसमें तिलैया बांध से रिलेटेड एग्जाम में देखिए दो से तीन बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तिलैया बांध, मैथान बांध जो है ये बराकर नदी पर स्थित है जो कि दामोदर नदी की सहायक नदी है, और पंचेत बांध दामोदर नदी पर ही स्थित है। इसके बाद देखिए झारखंड में ही मयूराक्षी नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत मसानजोर बांध का निर्माण किया गया। किस नदी पर? मयूराक्षी नदी पर ही। झारखंड के दुमका जिले में यह स्थित है मसानजोर बांध। मसानजोर बांध को ही कनाडा बांध के नाम से जाना जाता है। तो एग्जाम में पूछ ले कि कनाडा बांध के नाम से किसे जाना जाता है, तो ध्यान रखिएगा मसानजोर बांध को ही जाना जाता है जो कि झारखंड में स्थित है। मयूराक्षी नदी पर यह बना हुआ है। आगे बात करते हैं फ्रेंड्स हम पश्चिम बंगाल राज्य की। यहाँ पर देखिए फरक्का बैराज की बात करते हैं जो कि गंगा नदी पर बनाया गया है। बैराज क्या होता है? बेसिकली देखिए बांध का ही एक प्रकार होता है। क्लियर? तो इसको लेकर आप कंफ्यूज मत होइएगा। फरक्का बैराज जो है वो किस नदी पर बनाया गया है? गंगा नदी पर। इसके बाद देखिए अगला स्टेट आता है हमारा उड़ीसा। एक ही देखिए इंपॉर्टेंट है यहाँ पर बस, वो है हीराकुंड बांध। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये बांध। ये भारत का सबसे बड़ा बांध है। इस बांध की अगर कुल लंबाई की बात करें तो 25.8 किलोमीटर है, जिसमें से मुख्य बांध की लंबाई जो है वो कितनी है? 4.8 किलोमीटर। देखिए नदी वाले लेक्चर में भी हमने डिस्कस करा था, उड़ीसा में देखिए कौन सी नदी बहती है? महानदी बहती है। महानदी जो है वो उड़ीसा में देखिए हमने बात करी थी डेल्टा का निर्माण करती है, करती है ना, तो बस उसी महानदी पर ये बांध जो है वो बनाया गया है, हीराकुंड बांध। महानदी को उड़ीसा का शोक भी कहा जाता है, ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा, हीराकुंड बांध जो है वो किस नदी पर स्थित है? महानदी पर स्थित है। हीराकुंड बांध उड़ीसा में स्थित है, ठीक है।
इसको देखिए हम ट्रिक से भी याद कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल ट्रिक है। एक आपको कौवा दिख रहा होगा, ये कौवा क्या कर रहा था, मुंह में हीरा लेकर उड़ रहा था। उड़ते उड़ते देखिए ये हीरा इसके मुंह से गिरा और कहाँ पर जाके गिर गया, कुंड में जाके गिर गया। तो फ्रेंड्स ये इमेज आपके दिमाग में सेट हो गई है। अगर ये कौवा हीरा लेके नहीं उड़ता तो कुंड में हीरा गिरता ही नहीं, इसके पास पड़ा रहता हीरा, और उड़ने की वजह से इसका हीरा जो है वो कुंड में गिर गया। तो ये सारे वर्ड जो है ना ये आपको लिंक कर देंगे एग्जाम में। जब भी हीरा कुंड आएगा आपके दिमाग में इमेज चलेगी, हीरा लेकर कौन उड़ रहा था, कौवा उड़ रहा था, और उड़ने के चक्कर में देखिए उसके मुंह से वो हीरा गिर गया और जाकर गिरा कहाँ पर, कुंड में। ठीक है, तो जब भी हीरा कुंड आएगा आपके दिमाग में आ जाएगा कि कौवा उड़ रहा था, उड़ने से आएगा उड़ीसा, तो तुरंत आंसर आपको समझ में आ जाएगा। तो कंफ्यूज नहीं होंगे आप, ठीक है, क्योंकि अक्सर स्टूडेंट जो होते हैं वो नागार्जुन सागर बांध, हीराकुंड बांध में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इसीलिए मैंने आपको ये ट्रिक से बता दिया। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स हम बात करते हैं अब गुजरात राज्य की। तो गुजरात में देखिए तीन प्रमुख डैम को हम डिस्कस करेंगे। सरदार सरोवर बांध जो कि नर्मदा नदी पर स्थित है। सरदार सरोवर परियोजना जो है वो किस नदी पर चल रही है, नर्मदा नदी पर चल रही है। ठीक है फ्रेंड्स, सेकंड आता है देखिए उकाई बांध और तीसरा आता है काकरापारा बांध। ये उकाई बांध और काकरापारा बांध जो है ये गुजरात में स्थित है और किस नदी पर ये बांध बने हुए हैं, ताप्ती नदी पर। ठीक है, तीन बांध हमने डिस्कस करें, सरदार सरोवर बांध जो कि नर्मदा नदी पर स्थित है, उकाई बांध और काकरापारा बांध जो कि ताप्ती नदी पर स्थित है। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। उकाई बांध से रिलेटेड तो एसएससी में क्वेश्चन भी पूछा गया था। इसके बाद फ्रेंड्स हम बात करते हैं महाराष्ट्र राज्य की। देखिए फ्रेंड्स एक एक राज्यों के बांधों को हम अच्छे से डिस्कस कर रहे हैं। ये बेस्ट तरीका है, दिमाग में हमारी सारी इमेज सेट हो जाती है और बहुत सिंपल तरीके से हम और बहुत जल्दी हम एग्जाम में क्वेश्चन जो है वो टिक कर पाते हैं। तो महाराष्ट्र की बात करते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट आता है फ्रेंड्स कोयना बांध, जो कि कोयना नदी पर ही बना हुआ है। ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि कोयना बांध जो है वो किस राज्य में स्थित है, कहाँ पर स्थित है, महाराष्ट्र में स्थित है। दूसरा देखिए महाराष्ट्र का ध्यान रखिएगा, जयकबाड़ी बांध। जयकबाड़ी बांध जो है ये देखिए गोदावरी नदी पर स्थित है। गोदावरी नदी बहती है देखिए महाराष्ट्र से, तो वहां पर जयकबाड़ी बांध जो है वो गोदावरी नदी पर बनाया गया है। क्लियर। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स दक्षिण भारत के प्रमुख बांधों को हम डिस्कस करते हैं। तो दक्षिण भारत में दो नदियों को लेकर आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हो, एक कृष्णा नदी और एक कावेरी नदी। तो इनको देखिए हम सेपरेट करके अच्छे से पढ़ लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कृष्णा नदी की। तो कृष्णा नदी में देखिए सबसे पहला हमारा बांध आता है अलमाटी बांध। अलमाटी बांध आता है सबसे पहला। सेकेंड नंबर पर आता है नागार्जुन सागर बांध और तीसरे नंबर पर आता है श्री सेलम बांध। ये तीनों बांध जो है ये कृष्णा नदी पर ही स्थित है। ठीक है, इसमें अलमाटी बांध जो है ये कर्नाटक में स्थित है। नागार्जुन सागर बांध जो है ये तेलंगाना और आंध्र प्रदेश सीमा पर स्थित है, बिल्कुल बॉर्डर पर। और श्री सेलम बांध जो है ये कहाँ पर स्थित है, ये आंध्र प्रदेश में स्थित है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद देखिए कावेरी नदी की बात करते हैं तो इसमें सबसे पहले शिव समुद्रम बांध, सेकंड नंबर पर देखिए कृष्णा सागर बांध स्थित है इस नदी पर, और तीसरा आता है मेट्टूर बांध। ये तीन बांध जो है ये कावेरी नदी पर बने हुए हैं। क्लियर। इसमें देखिए फ्रेंड्स, शिव समुद्रम बांध जो है वो कर्नाटक में, कृष्णा सागर बांध भी कर्नाटक में स्थित है, मेट्टूर बांध जो है वो तमिलनाडु में स्थित है। तो ये देखिए हमने कृष्णा नदी और कावेरी नदी को सेपरेट सेपरेट करके अच्छे से स्टडी करा है। ठीक है, कर्नाटक में देखिए तीन बांध, अलमाटी बांध, शिव समुद्रम बांध और कृष्णा सागर बांध स्थित है। आंध्र प्रदेश में ध्यान रखिएगा सिर्फ एक श्री सेलम बांध जो है वो स्थित है। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के बॉर्डर पर देखिए कौन सा बांध स्थित है, नागार्जुन सागर बांध स्थित है। और तमिलनाडु में सिर्फ एक ध्यान रखना है आपको, मेट्टूर बांध। क्लियर। इसके बाद फ्रेंड्स हम बात करते हैं केरल राज्य की। तो वहां पर देखिए आपको एक ही ध्यान रखना है, इडुक्की बांध, जो कि पेरियार नदी पर बना हुआ है। ये दुनिया का सबसे बड़ा आर्क Dam है। दुनिया का सबसे बड़ा आर्क Dam कौन सा है? इडुक्की बांध है, पेरियार नदी पर बना हुआ है। लास्ट में देखिए हम बात करते हैं तेलंगाना राज्य की। तेलंगाना राज्य में देखिए पोचमपाड Dam, ये Dam जो है गोदावरी नदी पर बना हुआ है। इसे देखिए रामसागर Dam के नाम से जाना जाता है। ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया था, ध्यान रखिएगा, रामसागर Dam के नाम से किसे जाना जाता है? पोचमपाड Dam को जाना जाता है। ठीक है, आगे देखिए लास्ट में एक इंपॉर्टेंट नोट ध्यान रखिएगा, अंडमान निकोबार स्थित कल्पोंग बांध जो है ये कल्पोंग नदी पर स्थित है और अंडमान का सबसे बड़ा बांध है। ठीक है, कल्पोंग बांध कहाँ पर स्थित है? अंडमान निकोबार में स्थित है, अंडमान का सबसे बड़ा बांध है। तो फ्रेंड्स ये देखिए एक हमने जल्दी से सारा थ्योरी सेक्शन अच्छे से कवर कर लिया है। स्थिति आपको दिमाग में अच्छे से सेट हो गई होगी, कौन सा बांध जो है वो किस राज्य में स्थित है और किस नदी पर बना हुआ है। ठीक है, तो चलिए अब सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम सॉल्व करते हैं जो लास्ट ईयर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए इस टॉपिक से और जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो सारे क्वेश्चन जो है हम सॉल्व करने वाले हैं। देखिए फ्रेंड्स हमारा यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध कौन सा है? तो हमने डिस्कस करा था भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध जो है वो कौन सा है? टिहरी बांध। सबसे ऊंचा बांध भारत का टिहरी बांध। डी आंसर यहाँ पर सही होगा। टिहरी बांध जो है वो किस नदी पर बना हुआ है? भागीरथी नदी और भिलांगना नदी के संगम पर बना हुआ है। कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड में स्थित है। इसकी ऊंचाई कितनी है? 260.5 मीटर। ठीक है, ये इसकी ऊंचाई है। भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध। भारत का सबसे लंबा बांध है। भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? हीराकुंड बांध। कहाँ पर स्थित है ये? ये उड़ीसा में स्थित है। इसकी देखिए लंबाई कितनी है? 4.8 किलोमीटर। भारत का सबसे लंबा बांध। टिहरी बांध किन दो नदियों के संगम पर स्थित है? किन दो नदियों के संगम पर स्थित है? देखिए भागीरथी और भिलांगना नदी के संगम पर स्थित है। डी आंसर यहां पर सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? उड़ीसा में स्थित है।
रानी लक्ष्मीबाई बांध किस नदी पर स्थित है? रानी लक्ष्मीबाई बांध जो है वो किस नदी पर स्थित है? बेतवा नदी पर स्थित है। हमने बात करी थी उत्तर प्रदेश में स्थित है ये, बेतवा नदी पर बनाया गया है रानी लक्ष्मीबाई बांध। इसे ही राजघाट बांध के नाम से जाना जाता है। क्या बोला जाता है इसे? राजघाट बांध के नाम से जाना जाता है रानी लक्ष्मीबाई बांध को। फ्रेंड्स, माता टीला बांध भी हमने डिस्कस करा था जो कि बेतवा नदी पर बनाया गया है। मेट्टूर बांध किस राज्य में स्थित है? मेट्टूर बांध जो है वो देखिए कावेरी नदी पर बना हुआ है और तमिलनाडु में स्थित है। तमिलनाडु में देखिए हमने एक ही बांध को डिस्कस करा था, वो कौन सा था? मेट्टूर बांध, कावेरी नदी पर स्थित है। कावेरी नदी पर देखिए फ्रेंड्स हमने तीन बांधों को अच्छे से डिस्कस करा था। सबसे पहला देखिए कौन सा? शिव समुद्रम। उसके बाद हमने बात करी थी कृष्णा सागर बांध की और तीसरा हमने बात करा था मेट्टूर की। ठीक है, तो कृष्णा सागर को लेकर देखिए कंफ्यूज मत होइएगा। कृष्णा सागर नाम में कृष्णा है तो ऐसा नहीं है कि कृष्णा नदी पे बना हुआ है ये। किस नदी पे बना हुआ है ये? कावेरी नदी पर बना हुआ है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। अलमाटी बांध किस नदी पर निर्मित है? अलमाटी बांध जो है वो किस नदी पर बना हुआ है? देखिए कृष्णा नदी पर बना हुआ है। हमने डिस्कस करा था देखिए कृष्णा नदी पर तीन बांध। सबसे पहला कौन सा था? अलमाटी बांध। सेकंड नंबर पे कौन सा था? देखिए नागार्जुन सागर बांध। और तीसरा हमने डिस्कस करा था श्री सेलम बांध। तो ये तीन बांधों को हमने अच्छे से डिस्कस करा था, I hope आपको पता होगा। तो यहाँ पर देखिए अलमाटी बांध के बारे में पूछा था। हीराकुंड बांध किस नदी पर निर्मित है? हीराकुंड बांध जो है वो किस नदी पर स्थित है? देखिए कहाँ पर स्थित है? ये उड़ीसा में स्थित है। और उड़ीसा में कौन सी प्रसिद्ध नदी है? महानदी, जो कि डेल्टा का निर्माण करती है। तो उसी महानदी पर ही हीराकुंड बांध जो है वो निर्मित किया गया है। तो यहाँ पर ए आंसर। थीन बांध किस नदी पर बनाया गया है? थीन बांध जो है वो रावी नदी पर बनाया गया है और कहाँ पर स्थित है ये? जम्मू कश्मीर और पंजाब बॉर्डर पर स्थित है थीन बांध। इसे ही देखिए रंजीत सागर बांध के नाम से जाना जाता है। क्लियर? नागार्जुन सागर बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? नागार्जुन सागर बांध जो है ये आंध्र प्रदेश और तेलंगाना बॉर्डर पर स्थित है। पहले ये आंध्र प्रदेश में हुआ करता था, पर तेलंगाना के गठन के बाद में देखिए ये आधा भाग इसका चला गया तेलंगाना में और आधा रह गया आंध्र प्रदेश में। तो ये 2012 में क्वेश्चन पूछा गया था। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश। निम्नलिखित में से कौन सी नदी सरदार सरोवर परियोजना से संबंधित है? सरदार सरोवर नदी परियोजना जो है ये फ्रेंड्स नर्मदा नदी पर चलती है, तो ए आंसर। इंदिरा सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो इंदिरा सागर बांध कहाँ पर डिस्कस करा था हमने? एमपी में, मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में तीन बांध हमने डिस्कस करे थे, एक गांधी सागर बांध जो कि चंबल नदी पर, उसके बाद बरगी बांध और इंदिरा सागर बांध, ये दोनों हमने डिस्कस करे थे, नर्मदा नदी पर स्थित हैं। तो यहाँ पर देखिए सी आंसर नर्मदा नदी। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा बांध नर्मदा नदी पर नहीं बना है? बरगी बांध देखिए नर्मदा नदी पर बना हुआ है, ओंकारेश्वर भी देखिए नर्मदा नदी पर है, इंदिरा सागर भी नर्मदा नदी पर है, बाण सागर जो है ये सोन नदी पर बना हुआ बांध है, ठीक है, तो यहाँ पर ये नर्मदा नदी पर निर्मित नहीं है। भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर बना है? भाखड़ा नांगल बांध जो है ये सतलज नदी पर बना हुआ है। पंजाब और हिमाचल प्रदेश के देखिए बॉर्डर पर स्थित है भाखड़ा नांगल बांध, सतलज नदी पर बना हुआ है। भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना जो है वो कौन सी है? भाखड़ा नांगल नदी घाटी परियोजना ही है। शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना स्थित है। शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना कहाँ पर स्थित है? देखिए शिव समुद्रम बांध कहाँ पर स्थित है? कर्नाटक में। तो शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना कहाँ पर होगी? कर्नाटक में होगी। D answer. Nagarjuna सागर बांध जिस नदी पर स्थित है वह है। नागार्जुन सागर बांध हमने डिस्कस करा था देखिए कृष्णा नदी पर। डी आंसर। कृष्णा नदी पर तीन बांध, अलमाटी, नागार्जुन सागर और श्रीशैलम, ठीक है, दिमाग में छप जाना चाहिए। महानदी पर निर्मित बांध का नाम है। महानदी पर देखिए कौन सा बांध बना हुआ है? हीराकुंड बांध। निम्नलिखित में से कौन सा बांध चंबल नदी पर बना हुआ है? नागार्जुन सागर बिल्कुल भी नहीं, राणा प्रताप सागर बिल्कुल सही। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राणा प्रताप सागर बांध जो है यह राजस्थान में स्थित है और चंबल नदी पर बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। गोविंद वल्लभ सागर बांध स्थित है। गोविंद वल्लभ सागर बांध जो है वो किसे कहा जाता है? रिहंद बांध को ही कहा जाता है। और ये कहां पर स्थित है? ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। B answer. निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? भाखड़ा नांगल सतलज नदी पर बना हुआ है, बिल्कुल सही। सरदार सरोवर परियोजना जो है वो नर्मदा नदी पर है, बिल्कुल सही। नागार्जुन सागर देखिए गोदावरी नदी, ये गलत है। नागार्जुन सागर जो है ये फ्रेंड्स हमने डिस्कस करा है कृष्णा नदी पर है, तो यहाँ पर सी आंसर जो होगा वो सुमेलित नहीं है। डी आंसर हीराकुंड बांध महानदी बिल्कुल सही। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? सरदार सरोवर परियोजना जो है वो नर्मदा नदी पर, बिल्कुल सही। तलैया बांध कोनार नदी, गलत। तलैया बांध हमने डिस्कस करा था फ्रेंड्स, दामोदर नदी की सहायक नदी कौन सी? बराकर नदी पर स्थित है तलैया बांध, तो यहाँ पर बी वाला जो है वो सुमेलित नहीं है। ध्यान रखिएगा, दामोदर नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत तीन बांध हमने डिस्कस करे थे। तलैया बांध जो था वो बराकर नदी पर, मैथान बांध भी बराकर नदी पर, पंचेत बांध जो था वो कौन सी नदी पर था? दामोदर नदी पर, ठीक है। दुलस्ती हाइड्रो पावर प्लांट किस नदी पर स्थित है? दुलस्ती बांध कहाँ पर स्थित है? हमने देखिए जम्मू कश्मीर में तीन बांधों को डिस्कस करा था, उसमें से दुलस्ती बांध चेनाब नदी पर स्थित है। बी आंसर। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? जवाहर सागर राजस्थान में, बिल्कुल सही है, चंबल नदी पर बना हुआ है। शिव समुद्रम केरल में है, ये गलत है। शिव समुद्रम जो है ये कर्नाटक में है और कौन सी नदी पर बना हुआ है? शिव समुद्रम कावेरी नदी पर बना हुआ है। बी आंसर यहाँ पर जो होगा वो सही सुमेलित नहीं है। गांधी सागर मध्य प्रदेश, नागार्जुन सागर आंध्र प्रदेश, बिल्कुल सही।
मेजा बांध का निर्माण हुआ है। मेजा बांध का निर्माण कहाँ पर हुआ है? राजस्थान के देखिए कोठारी नदी पर। ए आंसर। अगला क्वेश्चन लेते हैं। पोंग बांध किस नदी पर बनाया गया है? पोंग बांध जो है ये देखिए व्यास नदी पर बनाया गया है। कहाँ पर स्थित है ये? हिमाचल प्रदेश में स्थित है। भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना की गई थी। तो देखिए फ्रेंड्स, देश का पहला जल विद्युत संयंत्र जो है अठारह में दार्जिलिंग के निकट सिद्राबाग, कहाँ पर? सिद्राबाग में ध्यान रखिएगा, लगाया गया था। ओके, देश का पहला जल विद्युत संयंत्र, ठीक है, दार्जिलिंग में। ये आंसर यहाँ पर सही होगा। अगर दूसरे की बात करें तो 1902 में ध्यान रखिएगा शिव समुद्रम, जो कि कर्नाटक में स्थित है, कावेरी नदी पर, उसकी स्थापना की गई थी। वो भी जल विद्युत संयंत्र है। वहां पर देखिए उसे सिंचाई के उद्देश्य से नहीं बनाया गया है। तो ये चीज आपको दिमाग में क्लियर होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, कल्पोंग जल विद्युत परियोजना किस स्थान पर स्थित है? कल्पोंग जल विद्युत परियोजना जो है ये कहाँ पर स्थित है? अंडमान निकोबार में स्थित है। वहां का सबसे बड़ा बांध है कल्पोंग बांध। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। तिलैया बांध किस नदी पर निर्मित है? तिलैया बांध जो है देखिए दामोदर नदी की सहायक नदी जो है बराकर नदी, उस पर स्थित है ये। बी आंसर। बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं को आधुनिक भारत के मंदिर किसने कहा था? आधुनिक भारत के मंदिर किसने कहा था? जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। बी आंसर। नागार्जुन सागर बहुउद्देशीय परियोजना कौन सी नदी पर स्थित है? नागार्जुन सागर बहुउद्देशीय परियोजना जो है वो कौन सी नदी पर स्थित है फ्रेंड्स? कृष्णा नदी पर स्थित है। डी आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। भारत पाक बगलीहार परियोजना निम्न नदियों में से किस एक नदी पर स्थित है? तो बगलीहार परियोजना जो है वो चिनाब नदी पर स्थित है। डी आंसर। काकरापार परियोजना किस नदी से संबंधित है? काकरापार बांध जो है वो किस नदी पर बनाया गया है? ताप्ती नदी पर बनाया गया है। तो ताप्ती नदी से संबंधित है। और कहाँ पर स्थित है ये? गुजरात में स्थित है। गुजरात में देखिए हमने तीन बांधों को डिस्कस करा था। एक उकाई बांध, ये भी देखिए ताप्ती नदी पर है। सेकंड हमने डिस्कस करा था सरदार सरोवर, ये देखिए नर्मदा नदी पर। और तीसरा काकरापार परियोजना मतलब काकरापार बांध जो कि ताप्ती नदी पर। ठीक है, very very important. Nathpa Jhakri परियोजना किस नदी पर निर्मित है? नाथपा झाकरी परियोजना जो है मतलब नाथपा झाकरी बांध जो है वो किस नदी पर बना हुआ है? सतलज नदी पर बना हुआ है, हिमाचल प्रदेश में स्थित है। ये आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। कोयना हाइड्रोइलेक्ट्रिक परियोजना किस राज्य में स्थित है? कोयना परियोजना जो है वो किस राज्य से संबंधित है? महाराष्ट्र से संबंधित है। कोयना बांध जो है वो कोयना नदी पर निर्मित किया गया है। जायकबाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? जायकबाड़ी परियोजना जो है वो गोदावरी नदी पर स्थित है और महाराष्ट्र में स्थित है। सलाल जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? सलाल जल विद्युत परियोजना जम्मू कश्मीर से संबंधित चेनाब नदी पर। हमने डिस्कस करा था दुलस्ती बांध, बगलियार बांध और सलाल बांध, ये तीनों चेनाब नदी पर स्थित हैं जम्मू कश्मीर। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं।
उकाई परियोजना स्थित है। उकाई परियोजना जो है वो गुजरात में तापी नदी मतलब ताप्ती नदी पर स्थित है। भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है? तो हमने बात करी थी भाखड़ा नांगल नदी घाटी परियोजना जो है ये भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। बी आंसर। इनमें से किसे रामसागर Dam के नाम से जाना जाता है? ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पोचमपाड Dam जो है, जो कि तेलंगाना में स्थित है, उसे देखिए रामसागर Dam के नाम से जाना जाता है। कृष्णा सागर बांध किस नदी पर स्थित है? कृष्णा सागर बांध, देखिए यहाँ पे कृष्णा वर्ड आ रहा है तो ऐसा नहीं दिमाग में आना चाहिए कि कृष्णा नदी पर स्थित है, ये कावेरी नदी पर स्थित है। तो यहाँ पर ए आंसर। हमने डिस्कस करा था कावेरी नदी पर तीन बांध, मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ कि आपको दिमाग में बिल्कुल फिट हो जाए अच्छे से ये, ठीक है। सबसे पहले हमने बात करी थी शिव समुद्रम जो कि कर्नाटक में स्थित है। सेकंड हमने बात करी थी फ्रेंड्स कृष्णा सागर, ये भी कर्नाटक में स्थित है। और तीसरा कौन सा था? मेट्टूर, ये कहाँ पर स्थित है? तमिलनाडु में, और कावेरी नदी पर बना हुआ है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। श्री सेलम बांध किस नदी पर स्थित है? तो श्री सेलम बांध सबसे पहले तो हमारे दिमाग में क्लियर है ये कि आंध्र प्रदेश में स्थित है, और किस नदी पर स्थित है? ये कृष्णा नदी पर स्थित है। बी आंसर। कृष्णा नदी पर हमने बात करी थी सबसे पहले देखिए अलमाटी बांध, उसके बाद हमने बात करी थी नागार्जुन सागर बांध, और तीसरा हमने बात करा था श्री सेलम बांध, ठीक है। अलमाटी बांध जो है ये कर्नाटक में स्थित है, नागार्जुन सागर बांध जो है ये आंध्र प्रदेश और तेलंगाना बॉर्डर पर स्थित है, और श्री सेलम बांध जो है ये आंध्र प्रदेश में स्थित है। क्लियर। श्री सेलम बांध किस राज्य में स्थित है? किस राज्य में स्थित है? आंध्र प्रदेश में स्थित है। B answer. मेथान बांध किस नदी पर स्थित है? मेथान बांध जो है फ्रेंड्स ये बराकर नदी पर स्थित है। दामोदर नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत देखिए बनाया गया बांध है मेथान बांध, जो कि बराकर नदी पर स्थित है। जवाई बांध इनमें से किस नदी पर स्थित है? जवाई बांध कहाँ पर स्थित है? राजस्थान में हमने बात करी थी, लूनी नदी पर देखिए ये स्थित है। जवाई नदी जो है वो लूनी नदी की सहायक नदी है, तो उस हिसाब से यहाँ पर ए आंसर जो होगा बिल्कुल सही होगा। रेणुकाजी बांध किस नदी पर बनाया जा रहा है? रेणुकाजी बांध जो है ये देखिए 2019 से इसका काम चालू हुआ और गिरी नदी पर यह बनाया जा रहा है। यमुना नदी की सहायक नदी गिरी नदी पर इसका काम चल रहा है। ये आंसर सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। किशाऊ बांध इनमें से किस नदी पर स्थित है? किशाऊ बांध जो है ये ध्यान रखिएगा हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड की बॉर्डर पर स्थित है, और किस नदी पर स्थित है? ये टोंस नदी पर स्थित है। सी आंसर। निम्नलिखित बांधों और नदियों को सही सुमेलित कीजिए। कावेरी नदी, देखिए फ्रेंड्स, मेट्टूर, कृष्णा नदी, अलमाटी, नर्मदा नदी, सरदार सरोवर, चंबल नदी, गांधी सागर। तो ए का देखिए हो गया हमारा दूसरा, बी का हो गया एक, तीसरे का हो गया चौथा, और देखिए डी का हो गया हमारा तीसरा। तो दो एक चार तीन, तो दो एक चार तीन यहाँ पर बी आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं।
निम्नलिखित बांधों और नदियों को सही सुमेलित करना है। चंबल देखिए गांधी सागर, चिनाब हो गया हमारा दुलस्ती से, ताप्ती हो गया हमारा उकाई से और तवा हो गया हमारा तवा से। तो यहाँ पर देखिए दो एक तीन और चार, दो एक तीन चार मतलब डी आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। नदियों और बांधों को देखिए सुमेलित करना है। दामोदर यहाँ पर हमारा हो गया पंचेत बांध, चंबल हो गया हमारा राणा प्रताप सागर बांध जो कि राजस्थान में स्थित है, पंचेत बांध कहाँ पर स्थित है? झारखंड में स्थित है। बराकर हो गया हमारा तिलैया बांध जो कि झारखंड में स्थित है। बेतवा देखिए यहाँ पर हमारा हो गया माता टीला जो कि कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में स्थित है। तो यहाँ पर देखिए हमारा क्या बनेगा आंसर, दो तीन एक चार, दो तीन एक चार, मतलब बी आंसर यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। इनमें से कौन सा बांध विश्व का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है? तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, भाखड़ा नांगल बांध जो है ये विश्व का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है। यहाँ पर बी आंसर सही होगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमने 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करे हैं भारत के बांध और बहुउद्देशीय परियोजनाओं से संबंधित। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन है ये। बार बार मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन इसलिए करा है क्योंकि आपके दिमाग में वो सारी चीज़ें जो है वो अच्छे से फिट हो जाए। तो वीडियो को ध्यान से देख लीजिए एक बार और सारे क्वेश्चन अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए।